नमस्कार दोस्तो जानी केसे में आपका स्वागत हैं हम रोजाना स्वास्त समंधि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथ ही बेल आइकोन को जरूर दबाई जिससे की हमारे सबी फीडियो की नौटिपिकेशन मिले आपको सबसे पहले बहतर स्वास्ता के लिए हम क्या कुछ नहीं खाते हैं इसके बावजूद कभी ना कभी स्वास्ता समंधि समस्याव से परिशान रहते हैं लेकिन चियाग सीट्स, अखरोट और मुंफली को रेगूलर अपनी डायेट में शामिल करने आप अपने स्वास्ता को बहतर बना सक सकती है जानी इनके और भी फाइदों के बादे में चिया बीज ऐसा माना जाता है कि चिया बीज धरती पर सबसे ज़्यादा पोशन तत्तों वाले खाद्य प्रधारतों में से एक है चिया बीज में एक ओस लगबक 28 ग्राम मातरा और 11 ग्राम फाइबर होता है और मैगनेश कैल्शियम मैगनीज कैल्शियम और कई खनीज बधारत शामिल होते हैं इस प्रकार आप इनका नियाय में सेवन करके इन्हें अपने स्वास्त आहार में शामिल कर सकते हैं अखरोड अखरोड अट्यदिक पुष्टिक होता है क्योंकि इसमें फाइबर की अच्छी मातरा होती है साथ इसमें सभी प्रकार के विटाइमिन भी भरपुर मातरा में होते हैं मुंगफली, तक्निकी रूप से मुंगफली कोई फल नहीं है, बलकि ये फल्यों से समंदित होते हैं, मुंगफली में एंटियोक्सिडेंट होते हैं, और पोशन तत्तों भी अच्छी मातदा में होता है, साथ यहां बहुत ही स्वाजिष्ट होता है, अध्योने उससे पता च चला है कि मुंगफली अतिरिक तो वजन को कम करने में सायक होता है,